हाई एब्रीवन वेलकम डिश्टेडियाइसल अगे हम दखेंगे माइन प्लॉक्स ऑन टी-90 टैंक्स यह जो टोफिक है यह इंपोर्टन टोफिक है फोर यूपीसी आई एस पीसी एस इसे के लिए सो इसके यहां पर जो एक दोग्या माइन प्लॉक्स ही और एक टी-90 टैंक्स है। यह दोनों के बारे में हम देखेंगे हुख है। इच फोटो डेक है एक टी-90 टैंक्स है एंड उसके साथ जो है माइन फ्लोक्स जो है आगे आप देख रहे है यह आटाची ठीक है तो चलिए दिखते है इसके अपर पर अपर अपर देखेंगा तो बैसिकली अपर मिनिस्ट्री आफ डिफेंस जो है एक साइन के आए 557 जो कि 57 कोरोर कॉंट्राक्ट जो कि किसके साथ B.E.M.L. के साथ ठीक है तो इसका जो फुलफाउम है भारत आर्थ मौवर्स लिमिटेड किसके लिए ना फॉर्दा प्रोक्रमेंट ओफ 1512 माइन फ्लोक्स फोर T.90 टैंक्स के लिए 1512 माइन फ्लोक्स है ती 90 टैंक्स के लिए अभी प्रोक्रमेंट करा है इसका जो कोस्ट ह जो कि एस पर दा कॉंट्राक्ट साइन हुआ है 557 कोलर से जो इस जो इंडेक्शन होने वाला है जो कि 2027 तो कॉंप्लिटेड होने का एस्पेक्टेड किया जाता है T.90 टैंक के बारे में देखेंगे यह जो एकर रस्यान जो की ओरिजिन है टैंक है जो कि इंडियन आर्मी अ सेक्टर में लाधाक में अभी जो इंडिया एंड चाइन चाइन का बीच में जो फैस अप चल ला था इसलिए यहां पर डिप्लोई किया है So mine flux क्या है mine flux यह होता है जो की Help tanks to clear the minefields and minimize the risk to the man and machine So इसको देखेंगे जो दुस्मन रहता है वह क्या करता है mine से बिचा लेता है So mine से बिचा देगा तो वह पता नहीं चलेगा और जैसे ही main and materials, machines ठीक है बहुत सारा जो है defense का वह loss होता है उसको आभर्ट करने के लिए माइन फ्लोक को जुके एस फार दा कंट्राक्ट खरी रा जाएगा by the 2027 तर माइन फ्लोक जाहे बहुत ही हेल्फ करेगा जुके हमारा डिफेंस सिस्टम को and after being fitted on T-90 tanks they will facilitate individual mobility to the tanks while they are negotiating a minefield चलिए देखते हैं लास्टली यह जो है BEML Limited के बारे में देखेंगे यह जो है establishment हुआ था 1964 में as a public sector undertaking PSU जो बोलते है so इसका जो है partially disinvest जो कि invested है and presently the government of India owns 54% है जो कि total equity का and rest 46% है वो public and financial institution का है ठीक है so यह जो company है यह company operates under the three major business verticals एक तो होगया mining, construction, defense and rail and metro that's all thank you